हेलो दोस्तों, यूपी पुलिस कांस्टेबल का 23 अगस्त का सेकंड शिफ्ट का SOLUTION मैं कराने जा रहा हूँ। 15 से 20 मिनट लगेगा और मस्त SOLUTION सुनिएगा। छह आमों की कीमत नब्बे रुपए है तो दस आमों की कीमत बतानी है। छह आम नब्बे रुपए के तो पंद्रह गुना, तो दस आमों की कीमत बतानी है तो डेढ़ सौ। कितना इजी था। एक राशि का भुगतान सत्रह सौ चौसठ की दो वार्षिक किस्तों में किया गया, दो बराबर, जिससे वार्षिक संयोजन पांच परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। तो पांच परसेंट का मतलब होता है दोस्तों एक बटे बीस, बीस रुपए पर एक रुपए का ब्याज, ये मूलधन, एक रुपए का ब्याज, ये प्रत्येक किस्त का मान, और दो बराबर बराबर किस्तों में चुका रहा है तो स्क्वायर करना पड़ेगा आपको। बीस का स्क्वायर चार सौ, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, दोनों किस्त बराबर होनी चाहिए, इसलिए इक्कीस का गुणा करेंगे तो ये बनेगा चार सौ बीस। तो टोटल मूलधन कितना आ गया बाबू, आठ सौ बीस। इसे बोलते हैं प्रत्येक किस्त का मान, इसे बोलते हैं मूलधन। प्रत्येक किस्त दे रखी है सत्रह सौ चौसठ, सीधा सीधा चार गुना। मूलधन पूछा है चार गुना कर लो, चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस सौ अस्सी इज द राइट आंसर। मस्त था, कितनी बार मैंने बता दिया। सी किसी काम को अठारह दिन में, बी उसी काम को चौबीस दिन में। सी उस काम को अठारह दिन में, बी उस काम को चौबीस दिन में है। वाह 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 वाह। इनका लघुत्तम कितना होगा, बहत्तर, अठारह चौक बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर। दोनों ने आठ दिनों तक काम किया, दोनों की क्षमता हो गई सात, सात क्षमता हो गई। और दोनों कितने दिनों तक काम कर रहे हैं, आठ दिनों तक काम कर रहे हैं। <laughs> दोनों आठ दिनों तक काम कर रहे हैं तो अट्ठू सत्तो छप्पन काम हो गया, तो बहत्तर में से छप्पन काम हो गया तो सोलह बचा। फिर बी ने शेष काम को कितने दिनों में पूरा किया, तो सोलह काम बचा है। बी की क्षमता कितनी है, तीन, सोलह में तीन का भाग लगा दो, तीन पंजे पंद्रह, पांच सही एक बटे तीन। तो बी ने पूरा काम पांच सही एक बटे तीन दिन में कर लिया। ए और बी प्रत्येक एक कार्य को, प्रत्येक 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 का मतलब ए भी पिचहत्तर दिन में कर रहा है और बी भी पिचहत्तर दिन में कर रहा है। इनका लघुत्तम हो गया पिचहत्तर, इनकी क्षमता हो गई एक एक। दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद ए ने काम छोड़ दिया तो बी ने शेष काम को तेईस दिन में किया। बी की क्षमता कितनी है, एक, एक दिन में एक काम, तेईस दिन में तेईस काम। टोटल काम कितना है, पिचहत्तर, पिचहत्तर में से तेईस काम हो गया तो बावन काम बचा। अब ये बावन कौन कौन, कौन करेगा, ए और बी करेंगे। ए और बी की क्षमता कितनी है दोनों की, दो है, तो बावन में दो का भाग लगा दो तो ए और बी मिलकर उस काम को छब्बीस दिन में कर लेंगे। <clears throat> छब्बीस दिन में मतलब यहां से यहां से यहां तक काम छब्बीस दिन में हुआ। ए ने कार्य शुरू होने के कितने दिन बाद छोड़ा, तो ए ने छब्बीस दिन के बाद काम छोड़ा। एक वस्तु की कीमत में पच्चीस परसेंट की वृद्धि की गई तो पच्चीस परसेंट बढ़ा दो।
फिर 20 परसेंट घटा दिया गया, इसका 20 परसेंट निकालना पड़ेगा। 125 का 20 परसेंट होता है 25, 20 परसेंट का मतलब एक बटे पांच, एक सौ पच्चीस का एक बटे पांच निकालोगे 20, 20 की कमी तो 100, वापिस से 100 आ गया। फिर 10 परसेंट बढ़ा दिया गया, फिर वापस से 110 हो गया, तो भैया ओवरऑल वैल्यू 10 परसेंट बढ़ गई, ओवरऑल वैल्यू 10 परसेंट बढ़ गई। रेशो से करना चाहते हो तो रेशो से कर लो। 25 परसेंट वृद्धि, 25 परसेंट का मतलब 4 से वैल्यू हो गई 5, फिर 20 परसेंट की कमी तो 5 से 1 की कमी, 5 से वैल्यू हो गई 4, फिर 10 परसेंट बढ़ा दिया गया, 10 में 1 बढ़ा दी वैल्यू, 10 से 11 कर दी, 5 से 5 खत्म, 4 से 4 खत्म, तो 10 से वैल्यू हो गई 11। तो ओवरऑल एक की वृद्धि 10 पर, एक की वृद्धि 10 पर और गुणा 100। मजा ही आ गया, बिल्कुल same to same. Number line पे भी कर सकते हो, रेशो मेथड से भी कर सकते हो। नंबर लाइन भी पता है आपको और रेशो मेथड भी पता है। 180 रुपए प्रति किलोग्राम और 280 रुपए प्रति किलोग्राम दर वाली दो प्रकार की चायों को किस अनुपात में मिलाएं कि उसे दो सौ, तीन सौ बीस रुपए में बेचने पर 20 परसेंट का लाभ हो, 320 में बेचने पर 20 परसेंट का लाभ हो। 20 परसेंट का मतलब होता है एक बटे पांच, पांच रुपए पर एक रुपए का लाभ, पांच क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य हो जाएगा 6। अब विक्रय मूल्य रखा 320, तो 6 की वैल्यू 320, 5 की वैल्यू निकालनी है, 6 को नीचे भेजो, 5 को इंटू में भेजो, बत्तीस पंजे एक सौ साठ, तो सोलह सौ बटे छह, आठ सौ बटे तीन, दो से काट लिया, तो ये उस मिश्रण का क्रय मूल्य हो गया। अब दो प्रकार की चाय है, पहली चाय का क्रय मूल्य 180, दूसरी चाय का क्रय मूल्य 280, मिश्रण का क्रय मूल्य आठ सौ बटे तीन, एक जीरो एक जीरो एक जीरो से एक जीरो उड़ गई। काटना चाहो तो काटो, बिल्कुल अच्छे से काटो। तीन का गुणा कर लो सब में, वैसे तीन का गुणा कर लो या दो से काटना चाहो तो दो से भी काट लो। दो नाम अठारह, दो से कितनी बार गया चौदह, और दो से कितनी बार गया चालीस। अब तीन का गुणा करो सब में, नौ तिया, ये चालीस बटे तीन है ना, नीचे तीन हटाना है तो तीन का गुणा करेंगे सब में, तो नौ तिया सत्ताईस, चौदह तिया बयालीस, और यहाँ तीन का गुणा करेंगे तो चालीस बचेगा, तो अनुपात निकल जाएगा, बयालीस में से चालीस गया दो, चालीस में से सत्ताईस गया तेरह, तो दो और तेरह, तो हम उन मिश्रणों को दो और तेरह के अनुपात में मिलाएंगे। <laughs> मजा ही आ गया भाई। ए और बी की गति का अनुपात कितना है दो और तीन। गति और समय एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपात होते हैं। ये गति का अनुपात, तो ये बताओ समय का अनुपात कितना होगा बाबू, तीन और दो। तो ए को गंतव्य तक पहुंचने में बी द्वारा लिए गए समय से पंद्रह मिनट अधिक लगते हैं, तो पंद्रह मिनट समय का अंतर है, तो एक की वैल्यू पंद्रह, समय का अंतर एक, एक की वैल्यू पंद्रह, तीन की वैल्यू पैंतालीस, तो ए को पैंतालीस मिनट लगेगा। पैंतालीस मिनट दिया तो गलत उत्तर हो जाएगा। अगर ए दुगनी गति से चला होता, अगर चाल ए ने दुगनी कर दी समय आधा हो जाएगा, ए दुगना चलेगा, एक दुगनी गति से चलेगा तो समय आधा हो जाएगा, तो 45 मिनट तो नॉर्मल लेता था, ए ने अपनी गति को दुगना कर दिया, अब कितने समय लगेगा, समय को आधा कर दो, 45 का आधा साढ़े बाईस, साढ़े बाईस इज़ द राइट आंसर. एक धनराशि साधारण ब्याज पर पांच परसेंट वार्षिक दर से तीन गुना हो जाती है। तीन गुना का मतलब होता है दो सौ परसेंट ब्याज। दर इंटू समय बराबर साधारण ब्याज। तो साधारण ब्याज कितना है? दो सौ परसेंट। और दर कितनी है बाबू? पांच परसेंट। और किस दर पर वह छह गुना हो जाएगी? छह गुने का मतलब पांच सौ परसेंट ब्याज चाहिए। तो ये वैल्यू ढाई गुना, दो सौ का ढाई गुना पांच सौ, पांच का ढाई गुना साढ़े बारह परसेंट। समय सेम है, समय को छेड़ो ही मत। समय भी निकाल सकते हो, चालीस साल। पांच में कितने का गुणा करूं दो सौ आ जाए, चालीस साल। अगर इसमें समय पूछता तो चालीस साल आंसर होता। समय भी पूछा जा सकता था, आगे की शिफ्टों में समय भी पूछा जा सकता है। तो चालीस साल is the right answer. Sorry, ये वैल्यू ढाई गुना तो इसका ढाई गुना कर दिया तो आपकी जो दर लगेगी वो साढ़े बारह परसेंट लगेगी। ये क्वेश्चन आपको परेशान कर सकता है और ऐसे क्वेश्चन आगामी शिफ्टों में देखने को मिले तो छोड़ देना, क्योंकि थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है इसमें। सेवा से सेवानिवृत्त पर एक व्यक्ति की पेंशन उसकी सेवा के पिछले तीन वर्षों के औसत वेतन के आधे के बराबर है। तो पिछले ती, पिछले तीन साल की औसत मान लेता हूं एबीसी अपॉन थ्री। पिछले तीन साल का औसत कितना होगा? पिछले साल, फिर उससे अगले साल, उससे अगले साल। पिछले तीन सालों का औसत कैसे निकालोगे? एबीसी अपॉन तीन और उसका भी आधा, मतलब इसका भी आधा, तो एबीसी बटे छह। अब हमें पिछले तीन साल की उसकी आय देखनी है। एक जनवरी उन्नीस सौ तिरासी का उसका आय कितना था? तीन सौ अस्सी। फिर इतने इतने तारीख को चालीस रुपए की वृद्धि कर दी, तो इधर हो गया, पहले तीन सौ अस्सी था, इधर चालीस की वृद्धि हो गई तो इधर हो गई चार सौ बीस आए, इधर हो गई चार सौ साठ आए, और बाबू इधर हो गई पांच सौ आए। चालीस चालीस की वृद्धि कर दी, पहले तीन सौ अस्सी थी, इधर हो गई चार सौ बीस, इधर हो गई चार सौ साठ, इधर हो गई पांच सौ। और ये पिछले तीन साल की आय है, पिछले तीन साल की आय। तो भैया तो वह प्रति माह की कितनी पेंशन करेगा? तो तीनों को जोड़कर किसका भाग देना है? छह का भाग देना है बस। ये कितना हो गया? आठ सौ अस्सी, आठ सौ अस्सी और पाँच सौ, तेरह सौ अस्सी, तेरह सौ अस्सी में छह का भाग लगा दो, छह दूनी बारह, छह तीन अठारह, तो दो सौ तीस आंसर आ जाएगा। दो सौ तीस परफेक्ट उत्तर होगा, दो सौ तीस परफेक्ट उत्तर होगा। किसी संख्या का सत्तर परसेंट जीरो पॉइंट पैंतीस है। आ हा हा हा, किसी संख्या का सत्तर परसेंट जीरो पॉइंट पैंतीस है, उस संख्या का एक सौ बीस परसेंट निकालना है। मजा ही आ गया। सत्तर को नीचे भेजो, एक सौ बीस को इंटू में भेजो, जीरो से जीरो कट गई, सात पंजे पैंतीस, पांच बार, बारह पंजे साठ। अब पॉइंट लगाओ, दो संख्या के बाद पॉइंट है तो इधर भी दो संख्या के बाद पॉइंट लगाओ, तो बहुत से छह लगाएंगे, छह मत लगाना, पॉइंट छह, पॉइंट छह यही ऑप्शन है, डी ऑप्शन, पॉइंट छह इज द राइट आंसर. एक व्यापारी ने 25% का लाभ शामिल करने के लिए एक वस्तु की कीमत अंकित की, वो 25% का लाभ कमाना चाहेगा तो कितनी कीमत अंकित करेगा? 125। 25% का लाभ कमाने के लिए कितनी कीमत अंकित करेगा? 125 ही तो करेगा, तभी तो 25% का लाभ होगा। लेकिन वो 16% की छूट देता है। 125 का 16% निकाल लेना भेड़ियो, 125 का 16% होता है, 16% की उसने छूट दी, 125 का 16% निकालूंगा 20 रुपए, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, चार चौक सोलह, बीस रुपए की उसने छूट दे दी, 125 में से 20 रुपए की छूट दे दी 105। तो यहां से मुझे पता चला कि उसे 5% का प्रॉफिट होगा, उसका जो वास्तविक प्रॉफिट होगा वो 5% का होगा। एक क्रिकेट खिलाड़ी को 30 पारियों के लिए बल्लेबाजी औसत 40 रन है। एक क्रिकेट शिकारी बैच में अगर पड़े हो तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम टू सेम है, बिल्कुल सेम टू सेम। शिकारी बैच में से 100% है और 12 घंटे की मैराथन में आपके 15-16 क्वेश्चंस मिल रहे हैं मेरे प्यारे साथियों, याद रखना पूरा कंटेंट फंसाया हुआ है, पूरा के पूरा, दो तीन क्वेश्चनों को छोड़कर। जो सही बात है सही बात है, उसके सर्वोच्चतम स्कोर और न्यूनतम स्कोर से 100 रन अधिक है, तो हाईएस्ट और लोएस्ट का अंतर 100 है, और चाल जो 30 पारियां हैं इनका औसत 40 है, तो मतलब सबके पास 40-40 रन, 40-40 रन, सबका औसत 40-40 रन। और वो कह रहा है सर्वोच्चतम स्कोर न्यूनतम स्कोर से 100 रन अधिक है, अधिक का मतलब होता है अंतर। ये बात क्लियर हो गई। तो हाईएस्ट और लोएस्ट का अंतर कितना है? 100। यदि इन दोनों पारियों को शामिल नहीं किया जाए, अगर मैं इन दोनों पारियों को हटा दूं तो 40 और 40 80 जाएगा, तो शेष 28 पारियों का औसत 38 हो जाएगा, तो दो दो कम हो जाएगा, दो दो कम हो जाएगा, 28 जनों का तो 28 दूनी 56 कम हो जाएगा, तो 56 गया कहां उधर, तो 136 लेके जाएंगे हाईएस्ट और लोएस्ट, तो हाईएस्ट और लोएस्ट लेके जाएंगे 136। अब हाईएस्ट और लोएस्ट की वैल्यू निकालनी है। जब ये क्वेश्चन फंसे, जोड़कर दो का भाग और घटाकर दो का भाग, घटाकर दो का भाग दो, 18, लोएस्ट की वैल्यू आ गई 18, लोएस्ट पारी कितने की थी? 18 की थी। अब ये क्वेश्चन भी आज तक मैंने नहीं कराया है किसी भी बैच में, ये आप फंसा सकते हो, तो किसी ने भी नहीं कराया होगा ये क्वेश्चन। अगर ऐसे देखें तो मेरे प्यारे साथियों छोड़ देना, एग्जाम में कोई करने का मतलब नहीं है इन क्वेश्चनों को, फिर भी मैं करा देता हूं। एक निर्माता एक विशेष घटक के 2000 टुकड़े 50 रुपए प्रति पीस की दर से आपूर्ति करने का वचन देता है। वो 5% घटक गुणवत्ता परीक्षा पास करने में असफल होते हैं, तो 2000 का 5% होता है 100, तो 100 असफल हो गए तो 1900 ही देगा, और 1950 रुपए प्रति पीस के हिसाब से देगा तो 95,000 रुपए उसको मिलेंगे। फिर भी वह 25% का लाभ पा, फिर भी वह 25% लाभ कमाएगा। 25% का मतलब होता है एक बटे चार, चार रुपए पर एक रुपए का लाभ।
तो चार रुपए क्रय मूल्य, एक रुपए का लाभ कमाएगा तो विक्रय मूल्य पांच, पांच की वैल्यू पचानवे हजार, उन्नीस हजार का गुणा, तो चार में उन्नीस हजार का गुणा करूंगा तो छिहत्तर हजार, तो उसका जो क्रय मूल्य पड़ेगा छिहत्तर हजार पड़ेगा। लेकिन वो क्या कर रहा है कि पचास परसेंट अस्वीकार कर दिए गए, पचास परसेंट ही अस्वीकार कर दिए गए, तो केवल दो हजार, वो दो हजार नहीं बेचता है, वो एक हजार टुकड़े ही बेचता है पचास रुपए पीस के हिसाब से, तो उसकी कमाई केवल पचास हजार ही मिलेगी उसके हाथ में। छिहत्तर हजार रुपए की तो उसका लागत पड़ गई, लेकिन जब वो <laughs> बेचने गया तो पचास हजार रुपए ही मिले, तो भैया छब्बीस हजार का तो उसे लॉस हो गया, छब्बीस हजार का लॉस हो गया। एक कार को चौसठ सौ में बेचने पर सीधा आपको बीस परसेंट की हानि हुई, एक बटे पांच, पांच रुपए पर एक रुपए की हानि, क्रय मूल्य पांच, विक्रय मूल्य चार, चार की वैल्यू चौसठ सौ, सोलह सौ का गुणा, तो इसमें सोलह सौ का गुणा करूंगा तो आठ हजार, आठ हजार, आठ हजार। एक पुराना टू व्हीलर चार सौ साठ में बेचता है तो उसे कुछ नुकसान होता है, यदि वह उसे पांच सौ अस्सी में बेचेगा तो जो प्रॉफिट होना चाहिए, जो प्रॉफिट है वो हानि का दुगना है, तो प्रॉफिट और हानि का जो रेशो बनेगा टू रेशो वन बनेगा। पांच सौ अस्सी में बेचेगा तो प्रॉफिट बनेगा और चार सौ साठ में बेचेगा तो लॉस बनेगा। क्रय मूल्य क्या है, ऑप्शन से भी कर सकते हो, क्रय मूल्य पांच सौ मान लो, तो प्रॉफिट बना अस्सी, लॉस बना चालीस, तो प्रॉफिट दुगना होना चाहिए लॉस से, अस्सी चालीस का दुगना है, अस्सी चालीस का दुगना है, तो ऑप्शन से भी हो जाएगा। ऑप्शन से नहीं करना चाहते हो तो मेरे प्यारे साथियों पांच सौ अस्सी में से चार सौ साठ को घटाऊंगा तो कितना बनेगा एक सौ बीस, दो और एक तीन, तीन की वैल्यू एक सौ बीस, कितने गुना चालीस गुना, तो इसका चालीस गुना हो गया अस्सी, इसका चालीस गुना हो गया चालीस, तो पाँच सौ अस्सी में से अस्सी को घटाएंगे तो बाबू कितना आ जाएगा, पाँच सौ आ जाएगा। ये D is the right answer, D is the right answer. एक नाव धारा के विपरीत, धारा के विपरीत का मतलब होता है B plus W, B plus W अस्सी किलोमीटर सोलह घंटे में, तो पांच किलोमीटर प्रति घंटे चाल आ गई, और धारा के साथ मतलब बी प्लस डब्ल्यू बहत्तर किलोमीटर बारह घंटे में, बारह छिंग बहत्तर, तो धारा के साथ चाल आ गई छह, तो डब्ल्यू की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालोगे इस इक्वेशन को, जोड़कर दो का भाग, ग्यारह में दो का भाग पांच पॉइंट पांच, स्थिर जल में नाव की चाल आ गई पांच पॉइंट पांच, मजा ही आ गया। एक व्यक्ति शांत जल में साढ़े बाईस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है, बी की वैल्यू साढ़े बाईस है, और यह पाता है कि धारा के विपरीत और धारा के साथ का जो समय है दुगना है, धारा के विपरीत जो समय है धारा के साथ के समय का दुगना है, धारा के विपरीत लिया गया समय धारा के साथ लिए गए समय का दुगना। दो दिन पहले सात बजे वाली क्लास में कराया था, सेम टू सेम क्वेश्चन। ठीक है, चलो। टाइम का अनुपात दो और एक, चाल का अनुपात एक और दो। ये b माइनस डब्ल्यू की वैल्यू, ये b प्लस डब्ल्यू की वैल्यू। तो b और w की वैल्यू कैसे निकालेंगे? इसको एक बार जोड़ो और इसको एक बार घटाओ, तो b और w का अनुपात आएगा तीन और एक। तो b की वैल्यू साढ़े बाईस, b की वैल्यू साढ़े बाईस, तो तीन की वैल्यू बाबू साढ़े बाईस, कितने गुना? साढ़े सात गुना, एक का साढ़े सात गुना कर लो साढ़े सात, मजा ही आ गया। तो धारा की जो चाल आएगी साढ़े सात आएगी। एक बटे दो, दो बटे तीन, तीन बटे चार, चार बटे पांच का महत्तम समावर्त है। महत्तम समावर्त निकालना है तो ऊपर वालों का मैस है तो एक दो तीन चार का मैस है एक, नीचे वालों का लेस है, इनका लेस है हो जाएगा साठ, तो एक बटे साठ इज द राइट आंसर, एक बटे साठ इज द राइट आंसर. एक कार्यालय में वरिष्ठ अधिकारी और सचिव हैं, एक तो है सचिव और वरिष्ठ, ये आज तक नहीं कराया गया क्वेश्चन किसी भी बैच में, तो ये अलग टाइप का क्वेश्चन आया है, किसी भी बैच में नहीं कराया, चाहे कोई सा भी हो, तो ये फंसा सकता था। और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आए जिनकी आगामी शिफ्ट मत करना, सीधी सी बात है, फंसोगे, एक क्वेश्चन बनाने में फंसोगे, एक्सपर्ट ही कर सकता है मैथ का, तो दो एक क्वेश्चन आपको ऐसे ऐसे आ जाए तो छोड़ने पड़ेंगे, याद रखना, इनके चक्कर में मत पड़ना, इनके चक्कर में पड़ गए तो लंका लग जाएगी, बिल्कुल भी मत करना इनको। एक कार्यालय में वरिष्ठ अधिकारी और सचिव हैं, पंद्रह सचिव छुट्टी पर चले जाएं, अगर सचिव जितने भी हैं पंद्रह छुट्टी पर चले जाएं तो प्रत्येक सचिव के ऊपर जितने भी सचिव बचे हैं उनके ऊपर दो वरिष्ठ अधिकारी बैठ जाएंगे। तो मतलब जितने भी सचिव हैं उनके लिए दो वरिष्ठ अधिकारी, मतलब ये ये वैल्यू इनसे दुगनी हो जाएगी। अगर ये दस है तो ये बीस हो जाएगा, अगर ये बीस है तो ये चालीस हो जाएगा, ये तीस है तो ये साठ हो जाएगा, ऐसे करके तो प्रत्येक सचिव पर दो वरिष्ठ बैठ जाएंगे। और उसके बाद पैंतालीस वरिष्ठ अधिकारी छुट्टी पर चले गए, तो जितने भी वरिष्ठ अधिकारी हैं उनमें से पैंतालीस छुट्टी पर चले गए के पश्चात प्रत्येक वरिष्ठ अधिकारी के पास पांच सचिव होंगे, तो ये वैल्यू इसकी पांच गुना होनी चाहिए, ये वैल्यू इसकी पांच गुना। ऑप्शन बेस्ट है, ऑप्शन पकड़ लो। देखो ये ऑप्शन पढ़ते हैं, चालीस, चालीस में से पंद्रह गया ये पच्चीस, ये पच्चीस है तो ये कितना होना चाहिए पचास, दुगना, पचास में से पैंतालीस गया पांच, देखो पांच का पांच गुना पच्चीस है ना, तो forty is the right answer, ये पांच गुना आना चाहिए। सबसे बेस्ट है इन क्वेश्चनों को करने का तरीका ऑप्शन। दो सौ पिचासी, पांच सौ दस, चौदह सौ चालीस का महत्तम समावर्त है, तो पंद्रह ही इन सबको विभाजित कर रहा है। महत्तम ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जो इनको विभाजित कर दे। देखो विषम में सम का भाग जाता नहीं, विषम में सम का भाग जाता नहीं, ये ऑप्शन खत्म। दो सौ पिचासी में सत्रह का भी भाग नहीं जा रहा, तो केवल एक ही ऑप्शन बचा पंद्रह, पंद्रह इज द राइट आंसर. आठ मीटर आधार और सोलह मीटर ऊंचाई वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। आधार कितना है आठ, ऊंचाई कितनी है सोलह, दो से सोलह को काटो आठ बार, कितना आ जाएगा चौसठ मीटर स्क्वायर आ जाएगा।
एक आदमी अपनी यात्रा की पहली 200 किलोमीटर 80 किलोमीटर और अगली 200 किलोमीटर 50 किलोमीटर प्रति घंटे की यात्रा से तय करता है। औसत चाल क्या होगी? Two S one S two upon S one plus S two. S one कितना है? 80, एस टू कितना है? 50, 80 और 50 130, पाँच दूनी दस, दस इंटू अस्सी आठ सौ, आठ सौ बटे तेरह, तेरह छिंग अठहत्तर, दो बीस, इकसठ पॉइंट तिरपन किलोमीटर प्रति घंटे, इकसठ पॉइंट तिरपन किलोमीटर प्रति घंटे उसकी औसत चाल आ जाएगी। ये तभी अपनाना जब दोनों दूरी बराबर हों, तो दोनों दूरी बराबर हैं 200 200। चलिए दो डीआई और आई हैं, इनको कराते हैं। ग्राफ का अध्ययन कीजिए और पता लगाइए पिछले वर्ष से अगले वर्ष तक की चाय में अधिकतम प्रतिशत वृद्धि क्या है। तो इधर कितनी वृद्धि हुई है चाय में? चाय यही तो है। इधर कितनी वृद्धि हुई है? दो की वृद्धि तेरह पर और इंटू सौ, तेरह एकम तेरह, सत्तर, तेरह पंजे पैंसठ, लगभग पंद्रह परसेंट की वृद्धि हुई है इसमें। इधर बताओ दो की वृद्धि पंद्रह पर और गुणा सौ, पंद्रह एकम पंद्रह, पाँच पंद्रह तिया पैंतालीस, इधर तेरह परसेंट की वृद्धि हुई है। इधर बताओ तीन, तीन की वृद्धि सत्रह पर, तो तीन की वृद्धि सत्रह पर गुणा सौ, सत्रह एकम सत्रह, एक तेरह बज गया एक सौ तीस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, तो इधर सत्रह परसेंट की वृद्धि हुई है। तो इधर पंद्रह परसेंट की, इधर तेरह परसेंट की, इधर सत्रह परसेंट की, और सत्रह परसेंट तो इसी ऑप्शन में है, सत्रह पॉइंट पैंसठ परसेंट तो इसी ऑप्शन में है। ये अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित पाई चार्ट की पुस्तक प्रकाशन में किए गए व्यय का प्रतिशत दर्शाता है। यदि किसी पुस्तक का अंकित मूल्य लागत मूल्य से चालीस परसेंट अधिक है तो क्रय मूल्य और अंकित मूल्य, अंकित मूल्य चालीस परसेंट अधिक है तो क्रय मूल्य सौ, अंकित मूल्य एक सौ चालीस, और अंकित मूल्य दे रखा है दो सौ अस्सी, तो एक सौ चालीस की वैल्यू दो सौ अस्सी दुगना, तो पहले क्रय मूल्य निकालो दो सौ, तो इस पाई चार्ट का पूरा क्रय मूल्य आ गया दो सौ, इस पाई चार्ट का पूरा क्रय मूल्य आ गया दो सौ, दो सौ आ गया। तो पुस्तक की एक प्रति में प्रयुक्त कागज का लागत क्या होगा, कागज का लागत क्या होगा, कागज का लागत क्या होगा, कागज कितना है पच्चीस परसेंट, तो ये लागत ही तो है। पहले अंकित मूल्य से लागत निकालो, लागत निकाली दो सौ, ये लागत ही तो है पूरा पाई चार्ट, तो दो सौ लागत आ गई पूरी। कागज पे पूछा है पच्चीस परसेंट, दो सौ का पच्चीस परसेंट कितना होता है पचास। मजा ही आ गया भाई, दिल खुश हो गया, आत्मा प्रसन्न हो गई, आत्मा प्रसन्न हो गई। ये बात क्लियर हो गई, हाँ है ना। उम्मीद करते हैं कि ये बात बिल्कुल शानदार तरीके से आप लोगों के भेजे में उतर गई होगी। चलिए ये था हमारे पीडीएफ चाहिए तो एट सेवन डबल जीरो बारह चौंसठ इक्कीस इक्कीस इस पे भैया हाई लिख देना, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाओगे। सूचना, हमारी क्लासेस, पीडीएफ, तमाम चीजें इसमें मिलेंगी आपको। और Telegram channel Vipul sir Exampur notes, Vipul sir Exampur notes, ध्यान रखना, ध्यान रखना नब्बे, विपुल सर exampur नोट्स।
विपुल sir Exampur notes, Vipul sir Exampur notes, Telegram channel को भी ज्वाइन कर लेना। 90 परसेंट से ऊपर पेपर हमारा कंटेंट में ही फंस रहा है, लगातार क्लासेस लेते हो। अगर 14 से 15 क्वेश्चन सही करना चाह रहे हो, 25-26 क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मैराथन क्लास ले लेना 12 घंटे की, याद रखना। बहुत रुप का इक्का है वो 12 घंटे की मैराथन। चलिए आज का सेशन समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली शिफ्टों में। Thank you.